अब देखते हैं उदाहरण संख्या छः, जिसमें दिया है किसी मीनार के आधार से ए व बी मीटर दूर, ए व बी मीटर दूरी पर एक ही रेखा पर स्थित दो बिंदु क्रमशः सी व डी है। से देखने पर मीनार के शिखर के उन्नयन कोण एक दूसरे के पूरक है, तो सिद्ध करना है मीनार की ऊंचाई रूट में ए बी है। तो मान लेते हैं यहाँ पे ये कोई मीनार है ए बी, जिसकी ऊंचाई एच मीटर है और इसके आधार से ए मीटर दूरी पे सी बिंदु है, ये है ए मीटर दूर, और एक और बिंदु है जो कि डी मीटर की दूरी पे है, तो ये लिख देते हैं, सॉरी ये बी मीटर की दूरी पे है डी बिंदु। तो यहाँ पे इनके उन्नयन कोण जो कि थीटा वन व थीटा टू मान लेते हैं, एक दूसरे के पूरक कोण है। पूरक कोण है का मतलब कि अगर एक कोण थीटा है तो दूसरा होगा नब्बे माइनस थीटा, तो ये हो गया नब्बे माइनस थीटा वन। क्यों? क्योंकि theta one plus theta two बराबर नब्बे डिग्री है, क्योंकि दिया है दोनों कोण एक दूसरे के पूरक है। अब स्टार्ट करते हैं त्रिभुज ए बी सी में। तो त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में आ जाएगा टेन थीटा वन बराबर लंब बटे आधार, जो लंब है ए बी है तो लिखते हैं A B upon A C, आधार है ए सी, तो टेन थीटा वन बराबर A B upon A C आ गया है, तो टेन थीटा वन बराबर हो जाएगा A B upon A C लिख दिया हमने, तो H upon A, H upon A लिख देते हैं और इसको समीकरण नंबर एक बोल देते हैं। फिर नेक्स्ट देखते हैं त्रिभुज ए बी डी में, त्रिभुज ए बी डी में, त्रिभुज ए बी डी में जो कि कोण बन रहा है थीटा टू, और थीटा टू को हमने निकाला यहाँ से, थीटा टू बराबर है नब्बे माइनस थीटा वन, क्योंकि दोनों कोण एक दूसरे के पूरक कोण है, तो ये नब्बे माइनस थीटा वन है, तो थीटा नब्बे माइनस थीटा वन के लिए टेन नब्बे माइनस थीटा वन बराबर आ जाएगा लंब, लंब होगा इसके लिए ए बी अपॉन आधार ए डी है, ए डी आधार है, तो यहाँ से लिखते हैं टेन नब्बे माइनस थीटा वन बराबर आएगा ए बी जो कि एच है upon A D, A D का मान है बी दिया हुआ है। यहाँ से हम ये भी जानते हैं टेन नब्बे माइनस थीटा होता है कोट थीटा, तो यहाँ लिख देते हैं कोट थीटा वन बराबर एच अपॉन बी, इसको समीकरण दो बोल देते हैं। तो समीकरण एक व दो को गुणा कर देते हैं तो यह आएगा समीकरण एक व दो को गुणा करने पर, समीकरण एक व दो को गुणा करेंगे तो यहाँ से आएगा टेन थीटा वन गुणा टेन कोट थीटा वन बराबर एच अपॉन ए गुणा एच अपॉन बी। तो टेन थीटा वन गुणा कोट थीटा वन है तो यहाँ पे टेन थीटा वन ऐसे कैसे लिखते हैं, और कोट थीटा वन को लिखते हैं, कोट थीटा होता है वन अपॉन टेन थीटा, तो टेन थीटा वन हो जाएगा अपॉन में, बराबर आ गया एच गुणा एच, एच स्क्वायर, और ये आ जाएगा ए गुणा बी ए बी। तो ये टेन थीटा से टेन थीटा कट जाएगा एक बार, तो एच स्क्वायर बराबर आ गया ए बी। यहाँ लिखते हैं एच स्क्वायर बराबर ए बी, तो एच बराबर आ जाएगा वर्गमूल में ए बी, जो कि मीनार की ऊंचाई है और यही सिद्ध करना था। अतः मीनार की ऊंचाई रूट ए बी मीटर है। तो स्टूडेंट्स अब हम देखते हैं उदाहरण संख्या सात, जिसमें दिया है एक सौ मीटर चौड़ी सड़क के दोनों ओर आमने सामने समान लंबाई के दो खंभे लगे हुए हैं। मान लेते हैं हमारे पास ये दिया हुआ है, सड़क है जिसकी चौड़ाई ए से बी तक की अस्सी मीटर है, यहाँ से ये अस्सी मीटर है ए से बी तक की। आमने सामने दो समान लंबाई के खंभे लगे हुए हैं, तो खंभे भी यहाँ पे मान लेते हैं, ये एक खंभा है और यहाँ से एक और खंभा है जो कि दोनों की लंबाई समान है। मान लेते हैं लंबाई जो समान है वो एच लंबाई के है, एच ऊंचाई के खंभे हैं। तो यहाँ पे ए डी व बी सी दो खंभे हैं जिनकी ऊंचाइयाँ समान है। इन दोनों खंभों के मध्य सड़क के एक सड़क के एक मध्य एक बिंदु है, मान लेते हैं बिंदु यहाँ कहीं है। इस बिंदु से, बिंदु है ई, इस बिंदु से शिखर के उन्नयन कोण क्रमशः साठ डिग्री व तीस डिग्री है। तो एक तरफ के खंभे के लिए साठ डिग्री है और दूसरी तरफ के खंभे के लिए तीस डिग्री है। तो ये लिख देते हैं ये तीस डिग्री है और ये साठ डिग्री है। किसी को भी तीस डिग्री और साठ डिग्री लिखा जा सकता है क्योंकि खंभों की ऊंचाई समान है। अब इसको सोल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे त्रिभुज ए डी ई में, त्रिभुज ए डी ई में हम लगाएंगे टेन साठ डिग्री, जिसके लिए लंब हो जाएगा एच और आधार हो जाएगा ए ई। परंतु ए ई की लंबाई हमारे पास नहीं है तो हम ए ई को मान लेते हैं ये एक्स मीटर है, तो ए ई को एक्स मान लिया है और ए बी बराबर अस्सी मीटर है, तो ए ई अस्सी में से एक्स घटाने पर ई बी की लंबाई मिलेगी जो कि अस्सी माइनस एक्स मीटर होगी।
अब हम लगाते हैं त्रिभुज ए डी ई में, ए डी ई में टेन साठ डिग्री, तो टेन साठ डिग्री बराबर हो जाएगा ए डी जो कि लंब है अपॉन ए ई आधार। टेन साठ डिग्री का मान होता है वर्गमूल तीन और ए डी का मान हमने मान लिया है एच और ए ई भी एक्स मान लिया है तो एक्स लिख देते हैं। इसको हम समीकरण एक बोल देते हैं और यहाँ से हम निकालेंगे एच या एक्स का मान और दूसरे समीकरण में पुट करेंगे, रखेंगे तो देखेंगे क्या निकालना है बाद में। पहले हम दूसरा समीकरण निकालते हैं। दूसरे समीकरण के लिए हमको लगाना पड़ेगा त्रिभुज बी सी ई में टेन तीस डिग्री, तो त्रिभुज बी सी ई में यह आ गया हमारे पास टेन तीस डिग्री बराबर त्रिभुज बी सी ई में बी सी लंब है और ई बी ई बी है हमारे पास आधार जो कि 80 माइनस एक्स है, तो यहाँ पे लिखते हैं बी सी अपॉन ई बी, तो टेन तीस डिग्री का मान एक बटे रूट तीन होता है। बी सी, जैसा कि हमने बी सी को एच मान लिया था तो एच लिखते हैं और ई बी अस्सी माइनस एक्स है तो एक्स लिख दिया। अब यहाँ से हम इसको समीकरण दो बोल देते हैं और एक व दो से एच का मान निकाल के दोनों को बराबर करते हैं। एक से जब एच का मान निकालेंगे तो एच बराबर आएगा वर्गमूल तीन एक्स और दो से निकालेंगे तो एच का मान आएगा अस्सी माइनस एक्स बटे वर्गमूल तीन, तो ये आ गया अस्सी माइनस एक्स बटे वर्गमूल तीन। यहाँ लिख देते हैं समीकरण एक व दो से। तो अब इन दोनों को वज्र गुणा करेंगे तो यह आएगा रूट तीन गुणा रूट तीन करने पे तीन आ जाएगा, तीन एक्स बराबर अस्सी माइनस एक्स। तो एक्स को जब यहाँ पे हम शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा तीन एक्स प्लस एक्स जो कि चार एक्स आएगा बराबर अस्सी, तो चार एक्स बराबर अस्सी, तो एक्स बराबर आ जाएगा बीस मीटर। एक्स बराबर आ गया है बीस मीटर, मतलब कि ए से ई तक की दूरी बीस मीटर है, तो ई से ई से बी तक की दूरी अस्सी माइनस एक्स जो कि साठ मीटर हो जाएगी। तो यहाँ पे लिख देते हैं ई बी बराबर अस्सी माइनस एक्स, अस्सी माइनस बीस बराबर साठ मीटर। ई बी आ गया है हमारे पास। अब ज्ञात करना है खंभों की ऊंचाई या जो कि है हमारे पास एच, हमने मान लिया था पहले। अतः समीकरण एक में x बराबर बीस मीटर रखने पर, समीकरण एक में x बराबर बीस मीटर रखेंगे तो समीकरण एक में x बराबर बीस मीटर रखने पर तो रूट तीन गुणा x बराबर h है, तो h बराबर आ जाएगा x का मान बीस रखने पर बीस रूट तीन मीटर। अतः खंभों की ऊंचाई h बराबर बीस रूट तीन मीटर है एवं बिंदुओं के मध्य दूरी खंभों से बीस मीटर व साठ मीटर है।
उदाहरण संख्या आठ में दिया है, एक झील के पानी की सतह से एच मीटर ऊंचाई पर एक स्थित बिंदु से एक बादल का उन्नयन कोण एच है, अल्फा है तथा झील के पानी में उसकी छाया का अवनमन कोण बीटा है। तो सिद्ध कीजिए कि पानी के तल से बादल की ऊंचाई एच ब्रैकेट में tan beta plus tan alpha upon tan beta minus tan alpha है। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं हमारे पास ये झील है और इसका पानी है, नीला नीला पानी, और इससे एच मीटर ऊंचाई पे किसी बिंदु से, यहाँ पे मान लेते हैं ये कोई बिंदु है जो कि एच मीटर ऊंचाई पे था, ये एच लिख देते हैं, ये ए बी की ऊंचाई बी बिंदु एच मीटर ऊंचाई पे है। इस बिंदु से बादल का, यहाँ मान लेते हैं यहाँ कहीं बादल है, इसके किसी बिंदु का उन्नयन कोण, उन्नयन कोण अल्फा है, अल्फा है। और जब बादल का, बादल का प्रतिबिंब बनेगा झील के पानी में, तो मान लेते हैं झील के पानी में बादल का प्रतिबिंब यहाँ कहीं बन रहा है, और इसके लिए इसी बिंदु बी से अवनमन कोण जो कि दिया हुआ था बीटा है, बीटा है, और ये तो दिया हुआ है एच मीटर है ही है, और इस बिंदु बी से बादल की ऊंचाई एक्स मीटर मान लेते हैं। और एक और चीज़ कि बादल की जितनी झील के पानी से जितना ऊंचाई पे होगा उसके प्रतिबिंब की गहराई झील की सतह से उतना ही नीचे बनेगा। तो यहाँ से ये जो गहराई आएगी, ये वाली हाइट जो निकल के आएगी, ये बनेगी एच प्लस एक्स मीटर। तो यहाँ पे हम इनके नाम दे देते हैं, जैसे ए बी, ये है सी, इसको डी बोल देते हैं और इसको बोल देते हैं, इसको डी और ए बोल देते हैं ई। यहाँ से हम इनको नाम दे देते हैं ए बी, इसको सी बोल देते हैं, ये डी बोल देते हैं और प्रतिबिंब को बोल देते हैं यहाँ पे ई बोल देते हैं। अब हम इसको सोल्व करना स्टार्ट करते हैं और लगाते हैं त्रिभुज बी सी डी में। जैसा कि त्रिभुज बी सी डी, ये त्रिभुज बी सी डी है, इसमें हमको लगाना है टेन अल्फा। तो टेन अल्फा के लिए होगा लंब बटे आधार, तो लंब है सी डी अपॉन आधार है बी सी, तो आधार को भी मान लेते हैं ये वाई मीटर है, ये वाई मीटर है। तो यहाँ पे लगाते हैं हम त्रिभुज बी सी डी में टेन अल्फा बराबर हो जाएगा C D upon B C, जो कि टेन अल्फा बराबर निकल के आएगा y upon, sorry x upon y. C D का मान एक्स और बी सी का मान वाई, तो एक्स अपॉन वाई। यहाँ से वाई आ गया हमारे पास एक्स अपॉन टेन अल्फा, इसको बोल देते हैं समीकरण एक। अब लगाते हैं त्रिभुज, त्रिभुज बी सी ई में, बी सी ई में टेन बीटा, तो त्रिभुज बी सी ई में टेन बीटा बराबर होगा, टेन बीटा के लिए ये होगा लंब, लंब जो है सी ई है और आधार है बी सी, तो सी ई अपॉन बी सी, तो सी ई का मान है एच यहाँ पे है, एच प्लस एक्स यहाँ पे है, तो एच और एच मिलके दो एच और प्लस एच, तो दो H two H plus H upon Y. तो यहाँ से वाई बराबर आ गया हमारे पास, वाई बराबर निकालेंगे तो वज्र गुणा करेंगे तो two H plus X upon ये आ गया हमारे पास टेन बीटा। इसको बोल देते हैं समीकरण दो। तो समीकरण एक व दो से y का मान बराबर रखने पर, तो समीकरण एक व दो से, एक व दो से क्या हो जाएगा, x अपॉन टेन अल्फा बराबर हो जाएगा two H plus X upon tan beta. यहाँ से इनका वज्र गुणा कर देते हैं तो ये आएगा x tan beta, x tan beta बराबर दो H tan alpha plus X tan alpha, और एक्स एक्स को एक तरफ ले आते हैं तो एक्स टेन बीटा माइनस इधर आके एक्स टेन अल्फा आएगा और एक्स कॉमन ले लिया तो X tan beta minus tan alpha आएगा, बराबर हो गया टू एच टेन अल्फा। तो एक्स का मान यहाँ पे आ गया हमारे पास, एक्स बराबर आ जाएगा two H tan alpha upon tan beta plus tan alpha. तो एक्स बराबर tan beta minus tan alpha, X बराबर आएगा two H tan alpha upon tan beta minus tan alpha. परंतु हमारे, हमारे को ज्ञात करना था कि पानी की सतह से, पानी की सतह से बादल की ऊंचाई ज्ञात कीजिए जो कि x प्लस एच है, तो यहाँ पे कर देते हैं x प्लस एच। तो पानी की सतह से बादल की ऊंचाई ये आ जाएगी x प्लस एच, तो प्लस एच करने पे इसमें तो ये हो जाएगा two H tan alpha upon tan beta minus tan alpha plus H करेंगे और यहाँ पे लेंगे अब लघुत्तम, लघुत्तम लेंगे तो ये आएगा tan beta minus tan alpha और ये टू एच टेन अल्फा ऐसे कैसे प्लस एच को जब गुणा करेंगे टेन बीटा के साथ तो एच टेन बीटा आएगा और यहाँ से माइनस एच टेन अल्फा आएगा। तो यहाँ से two H tan alpha plus का है और माइनस के tan H tan alpha minus का है, तो टू एच टेन अल्फा में से वन एच टेन अल्फा जाएगा तो एच टेन अल्फा बचेगा, तो एक्स प्लस एच आएगा बराबर होगा H tan alpha plus H tan beta upon tan beta minus tan alpha. तो यहाँ से ऊपर से h कॉमन ले लेते हैं, तो यह आएगा h कॉमन लेने पर h tan alpha plus tan beta upon tan beta minus tan alpha. और यही सिद्ध करना था हमको कि h झील की सतह से पानी की बादल की ऊंचाई आनी चाहिए h ब्रैकेट में tan beta plus tan alpha upon tan beta minus tan alpha. तो स्टूडेंट्स, आपने देखा कि हमने प्रश्नावली आठ के सभी बेसिक्स और उसके उदाहरण बहुत सरलता के साथ हल किए हैं। आशा करते हैं कि आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। Thank you.